तो दोस्तों, हिंदी की बिंदी चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, जैसे कि मैंने आप सभी को पिछले वीडियो में असिस्टेंट प्रोफेसर विज्ञापन संख्या इक्यावन के बारे में बताया कि UPHESC के द्वारा इसके आवेदन की जो डेट है वो घोषित कर दी गई है। लगभग 15 जुलाई के बाद जो है आपका ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया शुरू कर दिया जाएगा। तो चलिए, ये एक अच्छी खबर है। इसके साथ ही अब आपको एक दूसरी एक और खबर मैं देने वाली हूँ, वो है इसमें सीट्स की। जैसा कि आपको पता है, इसमें 917 वैकेंसी जो है आने वाली है विज्ञापन संख्या इक्यावन में। और इसमें अगर सब्जेक्ट की बात करें तो ये तो हो गई हमारे पास सीट हो गई। इसके अलावा जो अगर सब्जेक्ट की बात करें तो कितने सब्जेक्ट हैं आपके, 37 सब्जेक्ट के जो है ऊपर वैकेंसी आने वाली है। तो अब ये सब्जेक्ट कौन से हैं और इसमें कुल कितनी सीट्स आएंगी, तो चलिए इस पे चर्चा करते हैं कौन-कौन से सब्जेक्ट इसमें दिए गए हैं। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं, यहाँ मैं कुल पद ही आपको दिखाऊंगी, बाकी जो कैटेगरी वाइज है उस पर हम चर्चा अभी नहीं करेंगे। तो इसमें आप देखिए, अंग्रेज़ी में बासठ पद हैं टोटल, अर्थशास्त्र में साठ, इतिहास में पच्चीस, उद्यान विज्ञान में तीन, उर्दू में आठ, एशियन कल्चर में एक, कृषि अर्थशास्त्र में तीन, गणित में चौबीस, गृह विज्ञान में दस, चित्रकला में नौ। तो यहाँ पे इसके साथ ही आपको सह शिक्षा में भी दिख रहा होगा और महिला विद्यालय में भी पदों की संख्या दिख रही होगी। तो यहाँ मैं आपको मुख्य जो है टोटल पद कितने हैं उसकी बात ही कर रही हूँ। तो दर्शन शास्त्र में आपके दस पद है, पशुपालन एवं दुग्ध विज्ञान में पाँच पद है, प्रागैतिक इतिहास में आपके उन्नीस है, प्राणी विज्ञान में तैंतीस है, बीएड में पिछहत्तर है, भूगोल में सैंतालीस है, भौतिक विज्ञान में आपके चालीस है, मनोविज्ञान में सत्रह है, मानव शास्त्र में चार है, रसायन विज्ञान में सत्तर है, राजनीति विज्ञान में आपके चौवालीस सीटों पे वैकेंसी आएगी। देखिए इस बार जो है राजनीति विज्ञान में एक सौ नौ सीट थी, ये कितनी कम हो गई है घट के, इस बार सिर्फ चौवालीस सीटों पे ही आपकी वैकेंसी आ रही है। तो अगले जो सब्जेक्ट है वो है वनस्पति विज्ञान अड़तालीस सीट है, इसके बाद वाणिज्य में उनचास है, विधि में आठ है, शारीरिक शिक्षा में तेरह है, शिक्षा शास्त्र में पच्चीस है, संगीत गायन में दस, संगीत तबला तीन, संगीत सितार चार, संस्कृत में तैंतालीस, समाजशास्त्र में बयालीस, सांख्यिकी में दो है, सैन्य विज्ञान में इक्कीस है, और हिंदी में आपके 80 सीट्स जो है वो आने वाली है। तो हिंदी का भी आपको पता चल गया है कि हिंदी में आपकी सीट जो है, जैसे कि मेरे जो स्टूडेंट हैं वो सारे हिंदी वाले हैं तो वो जानने के इच्छुक हैं कि हिंदी में कितने हैं। तो हिंदी में आपके पास 80 सीटों की संख्या जो है वो है टोटल, जिसमें सह शिक्षा में आपके सड़सठ है और महिला विद्यालय में आपके तेरह सीट्स हैं। तो टोटल जो है आपके सात सौ छप्पन हो गए सह शिक्षा में और एक सौ इकसठ हो गए महिला में। तो ये आपके टोटल 917 पदों की जो वैकेंसी है वो यहाँ कंप्लीट हो जाती है। अब यहाँ विषय की बात करें तो यहाँ जो है चौंतीस विषय ही दिए गए हैं। अब कौन से विषय नहीं है आप सभी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपका कौन सा विषय इस बार नहीं आया है। बाकी इतने सीटों की वैकेंसी जो है हमारे सामने आई है, आप यहाँ देख सकते हैं। तो जो भी जानकारी होगी आपको इसी प्रकार से इस चैनल पे मिलती रहेगी, तो चैनल से जुड़े रहिएगा। धन्यवाद।